हेलो दोस्तों, आज मैंने सोनी लिव पर Tanaav के फाइनल एपिसोड्स देखे। तो सीजन वन कंसिस्ट करता है टोटल बारह एपिसोड्स को, जिसमें से आठ एपिसोड्स का review मैं संडे को ही कर चुका हूं। तो मुख्य तौर पर आज का ये डिस्कशन लास्ट के चार एपिसोड्स पर ही फोकस्ड रहेगा, लेकिन फिर भी कुछ बातें पिछले आठ एपिसोड्स को लेकर भी होंगी। अब मैं यहाँ पर सब कुछ तो रिपीट नहीं कर सकता, क्योंकि उन एपिसोड्स पर मैं ऑफकोर्स एक वीडियो पहले ही बना चुका हूँ। तो जो लोग वो वीडियो देख चुके हैं वो ये कहेंगे कि मैं सारी बातें रिपीट कर रहा हूँ। तो मैं गुजारिश करूंगा कि आप इस वीडियो को अंत तक देखें और आपके सारे डाउट्स इस सीजन वन को लेकर क्लियर हो जाएंगे। लेकिन कुछ प्लॉट को लेकर और अन्य दूसरी चीजों को लेकर कुछ जरूरी बातें मैंने वहां पर बताई थी जो मैं रिपीट नहीं करूंगा, तो मैं समझता हूं कि आपको वो वीडियो भी देखना चाहिए। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर कार्ड्स में दे दूंगा और मैं कोशिश करूंगा कि ये वीडियो ज्यादा लंबा ना हो। सो अब आते हैं इन चार एपिसोड्स पर। तो ये मुझे पूरी तरह से ही एंगेजिंग लगे, लेकिन जैसा कि पिछले एपिसोड्स के साथ हुआ था जहां पर चीजें बार बार स्लो हो जाती थी, मैं बार बार कनेक्ट और डिस्कनेक्ट हो रहा था, इस बार यहाँ पर मुझे वो वाली बात देखने को नहीं मिली। ये चारों ही एपिसोड्स पूरी तरह से कसे हुए हैं, पूरी तरह से टाइट हैं, जहां पर मैं इस बार भी काफी आसानी से इन्वेस्ट भी हो गया था और उसके बाद मैं अंत तक इससे कहीं पर भी डिस्कनेक्ट नहीं हुआ, क्योंकि यहाँ पर चीजें एक अच्छी रफ्तार को मेंटेन करके रखती हैं। ये इस बार मुझे कहीं पर भी फ्लो भटकता हुआ और जरा सा भी ड्रैग होता हुआ फील नहीं हुआ। लेकिन यहाँ पर प्रॉब्लम ये हुई कि ये चार एपिसोड्स मुझे जरा से भी इंटेंस एक्साइटिंग जैसे नहीं लगे। यहाँ पर जो कुछ भी था उसमें इतनी दम नहीं थी कि वो हमें इस शो के बारे में आगे जानने को, आगे देखने को मजबूर, उत्साहित और एक्साइट कर पाए, क्योंकि प्लॉट को लेकर मैंने पिछले ही वीडियो में बता दिया था कि यह शो किस बारे में होने वाला है, जबकि वहां पर आठ एपिसोड्स तक भी इस शो के प्लॉट के बारे में कुछ भी ठीक से क्लियर ही नहीं किया गया था। वहां पर चीजें ठीक से समझ में नहीं आ रही थी कि यह शो किस लिए बनाया गया है, मतलब इसका उद्देश्य क्या है, ये किस बारे में है और ये हमें क्या ऑफर करेगा। अब क्योंकि ये कश्मीर में सेट है तो मुझे प्लॉट को लेकर आइडिया हो गया था और वही मैंने वहां पर बताया था और वही चीज सच साबित हुई। और यहाँ पर सिर्फ तीन चार ही ट्विस्ट टर्न है, जिनमें से दो तीन तो मैंने पहले ही गेस कर लिए थे, बट जो लास्ट वाला ट्विस्ट था जो फाइनल एपिसोड में सत्रह मिनट के आसपास कहीं पर आता है, वो मेरे लिए भी सरप्राइजिंग था और वो चीज मुझे काफी पसंद भी आई। इसके अलावा इस शो में I mean in episodes में कुछ भी ज्यादा अच्छा, ज्यादा बड़ा और नया जैसा तो हमें देखने को नहीं मिलता, और ना ही जितनी हाइप इस शो को लेकर क्रिएट करी गई थी ये उस पर खरा उतर पाता है। मतलब जैसा कि मैंने कहा, इस शो में कुछ भी ज्यादा intense, exciting, thrilling, suspenseful, twisty, impactful और इफेक्टिव जैसा कुछ भी नहीं होता। हालांकि पिछले आठ एपिसोड्स में कुछ इंपैक्टफुल, इफेक्टिव चीजें थी, बट इस शो का एंड लगभग पूरी तरह से ठंडा था। I mean and के वो एक दो ट्विस्ट अच्छे थे, लेकिन एक्शन के तौर पर या मसाले के तौर पर कुछ भी बड़ा नहीं होता जो हमारे ऊपर अपनी छाप छोड़ने का काम कर पाए। जबकि मैं मानता हूं कि यह शो कुछ ऐसा होना चाहिए था जो बहुत ज्यादा सस्पेंसफुल हो, जो हमें edge of the seat nail biting वाले थ्रिल को फील कर पाए, बट अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो अगर मैं आसान शब्दों में और कम शब्दों में आपको बताऊं तो ये पूरा शो सिर्फ काफी हद तक एंगेजिंग लगता है, इसका स्क्रीन प्ले काफी हद तक अच्छा कहा जा सकता है, लेकिन ये हमें कुछ नया ऑफर कर पाए, यहाँ पर कुछ out of the box, extraordinary या एक्सेप्शनल कहने जैसा हो तो I am sorry, मुझे तो ऐसा कुछ भी नजर नहीं आया। और जब मैं संडे को आठ एपिसोड्स के review पर बात कर रहा था तो वहां पर मुझे पता नहीं क्यों लेकिन फैमिली मैन के फर्स्ट सीजन के एंड के उस सीन की याद आ रही थी जहाँ पर एक ट्रक कश्मीर से कुछ विस्फोटक पदार्थ लेकर I guess Mumbai या दिल्ली जा रहा था। आई मीन वो जगह जहाँ पर सीजन वन का एंड सेट था। तो उस ट्रक का कश्मीर में ही एक्सीडेंट हो जाता है। तो वहाँ पर जो वो चीज थी यहाँ पर भी एंड आते आते चीजें कुछ कुछ वैसी ही होती हैं। और ये ख्याल मुझे उसी वक्त आ रहे थे जब मैंने वो आठ ही एपिसोड्स देख पाए थे, बट वहां पर मैं इसके बारे में बात करना भूल गया। तो ये सब यहाँ पर होता है। एंड एक्टर्स, तो जैसा कि मैंने उस वीडियो में भी कहा था कि मानव विज का कैरेक्टर ही इस शो की असल जान है और मानव विज का ही काम मुझे इस शो में सबसे बेहतरीन लगा। उनके अलावा एक और एक्टर मुझे यहाँ बहुत ज्यादा पसंद आया, उस एक्टर का नाम है शशांक अरोरा और वो प्ले कर रहे हैं जुनैद को। इन दोनों एक्टर्स का इस शो में स्वभाव, एटीट्यूड और एक्सेंट मुझे बहुत ज्यादा पसंद आया। उनके अलावा अन्य दूसरे एक्टर्स यहाँ पर बस अच्छे और डिसेंट ही कहे जा सकते हैं। सो मेरा इस कंप्लीट सीजन वन को लेकर फाइनल वर्डिक्ट यही है कि यह शो सिर्फ काफी हद तक एंगेजिंग है, बट उसके अलावा ये मुझे पूरी तरह से सेटिस्फाई नहीं कर पाया। यहाँ पर मुझे वो देखने को नहीं मिला जिसकी मैंने उम्मीद की थी। तो अगर आप देखना चाहें तो इसे एक ट्राई दे सकते हैं, बट ज्यादा उम्मीद मत रखना। तो ये फाइनल चार एपिसोड्स जो मैंने आज देखे उनके लिए मेरी रेटिंग रहेगी थ्री स्टार्स और इस कंप्लीट सीजन वन के लिए भी थ्री स्टार्स ही रहेगी। और अभी इसका सीजन टू भी आएगा। बट अच्छी बात यह है कि सीजन वन एक कंक्लूजन पर आकर खत्म होता है। मैं चाहता हूँ कि आप इस वीडियो पर रिएक्ट अवश्य करें, फिर चाहे आप लाइक करें या dislike, it's up to you. बाकी अगर आप लोगों ने ये शो Tanaav देखा है तो मुझे नीचे लिख कर बताना कि आप लोगों का इस पर क्या टेक है। And of course like share and subscribe भी करना चैनल को, वीडियो को। चलिए it's the moment for me to say tata.